अलो डियर स्टूडेंट्स वेलकम टू एलन डिजिटल जैसा कि आप लोग जानते हैं जे मेंस 2024 फर्स्ट अटेंप्ट का प्रसेंटाइल आपको मिल चुके हैं और कुछ बच्चों ने 98 पॉइंट सम्थिंग और 99 प्रसेंटाइल स्कोर किया है उनको हमाई तरफ से मैंने मैं कॉंगरेचुलेशन्स कुछ स्टेंट्स ऐसे हैं जो 96, 97, 98 के आसपास हैं और कुछ स्टेंट्स ऐसे हैं जो बिलोग 96 है 92 to 96 या फिर ऐसे भी हैं जिनका प्रसेंटाइल बहुत ही कम है सो आज हम लोग उन सभी स्टेंट्स को जिस जगे पर भी वो खड़े हैं वहां से और इंप्रूमेंट कैसे कर सकते हैं और कैसे वो रिजल्ट प्राप कर सकते हैं उस रिजल्ट को प्राप करने के लिए क्या करना चाहिए वो चीज़े हम आपके साथ डिसकस करने जा रहे है We are not only going to discuss, we are going to provide you the exact solution कि आपको क्या करना चाहिए Myself, Avinash Saini, मेरे साथ है Hemant Gautam Sir और Surya Sengi Sir So, सबसे पहले, Sir, हम बात करते हैं उन बच्चों के बारे में, जिनका परसेंटाइल, let's say 92% से नीचे है जिनके बहुत ही थिन चांसे हैं कि वो एडवांस के लिए अप्यर कर भी सकते हैं तो ऐसे बच्चों को इस टाइम पर आपके अकोर्डिंग आपी क्या करना चाहिए Thank you Sir, आपने बहुत ही अच्छा क्विशन रेसके हैं बच्चों के रिगार्डिंग काई बच्चों को वारी सब्सक्षा बाउंडरी लाइन पर यह उसी थोड़ा बिलो आगे हैं तो क्या करना चाहिए तो जिन बच्चों का परसंटाल 91 और 90 के बिलो आगे है या जो एडवांस वाली बाउंडरी लाइन पर है कर दो भी ओर फरनाई स्वा श्ली करना चाहिए चहिए Solaris स्वा नें सब्सकिर बॉफ। कर लाइन जियर ओक संप सफठे क्रना चाहिए कि जो बॉर्ड एक्जाम है उसमें 12th का स्लिवस ज्यादा आता है उसमें ज्यादा परसेंटेज जो रहता है तो केमेस्टी के पॉइंट आप पूछू तो उनको कौन से टॉपिक्स पर या किन चीजों पर भी ज्यादा फोकस रहना चाहिए जिन बच्चों का 92 परसेंटाइल से नीचे या जो मैं कहूं कि अभी मेंस वो क्रॉस नहीं कर पाएं उन बच्चों को सबसे आज जूरत है इस वाक्त सर देखिए अगर हम बॉर्ड के पॉइंट आप व्यूस से देखें तो बॉर्ड में जो स्लेवस है ना उसमें से काफी को स्लेवस अभी जैई मेंस में है क्योंकि यभी लास्ट इस सीमी में अब मेंस का एक्जाम हुआ है और एंटी ने जो सलेवस रिलीस किया था तो काफी कुछ स्लेवस वोडर से ऑन गेचा हुआ जो बॉर्ड से आता है बच्चे को अगर इस पर अच्छे से फोकस कर देखें साथ वोडर के साथ न Peach Watch debate levarते ही जयसे मैं एक करा तो ईक सब्राइश चैप्टर उन्हों ने हटा दिया है सब्सक्राइश मौनिए लगता है और मुझे लगता है ये काफी टफ में बड़ा मुझे बड़ादा था तो आखर आपका विजुलाइशन बढ़े है तो आगर आपका विजुलाइशन बढ़े है तो अगर आपका विजुलाइशन बढ़िया है तो तो आगर बढ़ा premier गुषिट को सुन और नीट कर दिया है थो तो उन्हें ने ação normal नहीं है जो मेंस ने रीमूट कर दी तो बच्चे बोड को आप लेते हुए ऐसा ना सोचें कि मैं बोड कर रहा हूं उसके बाद मेंस को कैसी प्रिपेर करूंगा तो बोड में जो आपके क्यूशन जो चैप्टर से जो मेंस में कवर होते हैं आप उन पे भी अच्छे से फोकस कर सकते हैं क्योंकि यह तो हम सब जान रहे हैं जो मेंस में क्यूशन आ रहे हैं वह एंसी आटी के ही अंदर से आ रहे हैं और बच्चों फिजिक्स के पॉइंट विसम में बताना चाहूंगा आपको कि जो आपका अभी बौर चल रहा है तो अभी पहले आप बॉर्ड पर फ पर फिर आप 11 पॉर्शन पर रहे हैं अधिक मैंस में से ऐसा ही होना चाहिए बिल्कुल सर ने बुट अच्छे पॉइंट किया कि आप बॉर्ट से अग्जाम कर रहे हैं तो आपको फोकस्ता करना है फिर आपको 11 पर पार्ट पर ताकि आपका J-min 2 का फिछी से प्रिपेर हो से पुछेंगिया तो बच्चों आप देखना J-min 1 के अंदर से कौनिक सेक्शन जो काफी इंपोरेंट पार होता है वह से काफी कम कृष्ण पुछेंगे है जिसे पारा बोला से ओनली वन कृष्ण पुछेंगे बच्छों से बच्चों से बच्चों पुछेंगिया तो जह यह मेंस क्लियर कर लिया है एंड आदे आर अल्मोस्ट लब 92 परसेंट से उपराल तो सारी एडवांस के लिजिबल होते हैं तो उन इस्टुएंट को इस वक्त क्या सेकेंड मेंस के लिए प्रिपेर करना चाहिए और अलोंग विद प्रिपेरिंग विद फोर जे एडवांस तो फिजिक्स के पॉइंट विव से पहले में बता दूँ जिन बच्चों का 97 परसेंटाइल तक है तो उन स्टुएंट को केवल यह नहीं सोचना चाहिए कि मुझे केवल एडवांस की तयारी करनी है जे मेंस सेकेंट इंट इस वेरी इंपोर्टेंट फोर दोज स्टुएं कि जब तक जहीं मेंस नहीं हो जाता तो साथ जो भी वह अपना टाइम टेव बनाए उसमें मेंस की प्रिपेशन का टाइम थोड़ा सा एक्स्टा रखें और एडवांस का कॉशेंट साथ अभी थोड़ा सा कम कर सकते हैं और वन्स वह मेंस अच्छा हो गया तो फिर वह कंप प्रिप्स हो सकते हैं जिनको यह अभी चूज करें दूसर ने बहुत अच्छा पॉंट रेस कि जिन बच्चों को परसंचाल 92-96-97 की बीच में है यानि उनका जो एडवांस क्वालिफाई कर देने के लिए लेकिन का मेंस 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 को इतना अच्छा नहीं है क्यों तो बच अच्छा सा एनाइटी शोर हो गया तो पर आराम से विल्कुल कॉम्धेंटी एडवांस नेरी कर सकता हूं तो यहां से मुझे सर आपकी इस बात से बहुत अच्छी बात याद है यह आपने का ना एनाइटी शोर हो गया इस तुए चीज हमेंसे रान रहे को जिनका 96-परसं से अच्छा कर जाते हैं जैसे अपने इंडियन टीम है पुरा टूनामेंट अच्छा खेल लगी फाइनल में प्रेसर ले लिया और वह फाइनल में और उस्टिला ने विजए उनके प्रेसर ने उनको हरा दिया तो यही चीज है जिन इस्टेंस का 96-परसंटेल के नीचे है वह सेकंड अटेम्ट पर फोकस करें सेकंड इंडियन नाइंट परसंट तेले पहुंच जाए अब आप यह परसंट मान लो कि एनाइटी में एक अच्छी नाइटी में अच्छी ब्रांच आपकी सिक्क्रों नाव यू आर फ्री ऑप प्रेसर अब जब आप जब आप जब करना चाहिए तो जैसे आपने एक रेंज बताया है 92 से अगर नीचे वाला है तो उसको बिल्कुल केवल और मेंस पर फोकस करना चाहिए और मैं आपकी इस बात से बिल्कुल एग्री हूं कि हमें एक स्टेपिंग हमारा एक स्टेप जो हमारा एक टार्गर पहले फिक्स हो ज अब बहुत फोन आ रहे हैं तो बिल्कुल जो आपका मैंस का स्लेबस है उसके हिसाब से बहुत टफ लेवल पर भी जाने की जवद नहीं होती है मैंस के लिए तो फिजिकल में या आयोसी में या ओसी में तीनों में अगर हम बात कहें तो एजली एंसी आर्ट को फोलो करते सब्सक्राइब करें तो अब डेफिनेटली बच्चों ने भी एक्जाम देया हुआ है पेपर देखे हुए सारे पेपर रिलीज हो चुके हैं सारे कुशन देख लिए तो बच्चा अब यह फील भी कर पा रहा है कि नहीं हम कर सकते हैं अगर हम एक कॉंस्टेंट तरीके से म में और देना चाहूंगा मेरे हिसाब से आप लोग बताना ऐसा हो होना चाहिए नहीं लाइक जैसे में फिजिक्स की बात करूं तो अलेडी एंट ने बहुत सा स्लेबस रिमूब कर दिया है कुछ चीज जो बहुत कंवेंशनल नहीं तोड़ी सी अलग तोपिक थे उनको रि हाई-level question आते नहीं में में हर टॉपिक के एक basic question आता है आप यह मान लोगी ज्यादा से ज्यादा एक फार्मला बेस और बहुत मुश्किल question कोई आएगा तो उसमें दो फार्मले लग रहे होंगे वो भी मैस में आएगा शायद फिजिक्स और केमिस्टी में तो उतने नहीं मैस में मैं जुरूर एक चाहूंगा हमन सर से कि कुछ हमेशा यह रहा है कि हम भी सजेस्ट करते हैं आप लोग कि जब भी आप मेंस अटेम्ट करें तो सब्जेक्ट को प्राइटाई जूरूर करें पहले chemistry करें फिर physics करें और फिर मैस पहें हाला कि सर मैस के टीचर हैं लेकि जब करें अछा जड़ो अच्छ परसे कि तो सब्सक्त करें तो इस इस अच्छ आप बटत करें लेकिया जाए तो बच्चों जहां पर लेन्दी कृशन आते हैं तो आपके तीन चाह टोपिक्स होगे तो अश्या तो खतीच कесь आपना चीड़ के शेक्शन आपको पहां जो कुछी इसन का जो जो थे नहीं का है है, जो असमेला नहीं का कलने है. इस जो रहए जिल रगा है Iidadean हिता मेगाए फर एकटने जारे रहना है. मैंने मतले हैं, मतल़ने होना नहीं है। चारा होसा, मतल़न इस सब्सक्राइब करें ने चिए हो आगी अगा है। बहुत अगें करने दो के हैँ इस पहुत कि जाओका होगा सिस्क्राइपन के मेल स्प्पेसिपी के मैच वे सप्टर हघा कि पहले हम उन question को attack करें जो one chapter one concept पे बाद उसके बाद उस पर जाए कि एक ही chapter बट उसके multiple concept यूज हो रहे हैं और वो multiple chapter multiple concept पर शायद बहुत बाद में जाना चाहिए if we have ample amount of time अगर वहाँ time बचा हुआ है तो और physics और chemistry हमारे question करना चाहिए तब शायद करना चाहिए Sir अऑफरस सीफील होते हैं सचिगह से इसकिसर चाहिए है कितने करगेटिके सब्सक्राइब किस और में सब्सक्राइब करगेगे कितने के बाहें थो special about the time कुछ सी chemistry question पहले बाद में बिल्कुंसा बाद में इसके बाद में बाद में है मन सर्षा बतायता है तो मैं मन में भी ता कि नहीं में भी वोलूँ तो सर जैसे अगर आप जो लास्ट ट्रेंड देख रहे हैं जब से महलाब वह दो चिप्ट में स्ब्सक्षाट बी आने लगा ह और मैं खुद यह सजेस्ट करना चाहूँगा कि IOC को PC के रिस्पेक्ट में सॉल्ट करना बहुत एजी है और लेस टाइम कंज्यूम है क्योंकि concept based है कि अगर आपको यह concept पता है सब केमिकल बॉंडिंग की बात करें और अब तो बच्चे के लिए थोड़ा सा और इजी हो गया है क्योंकि जो मेजर पॉर्शन है इसमें पेरिटेबल हुआ केमिकल बॉंडिंग हुआ को और ब्लोग हुआ जो पी ब्लोग से काफी क कॉन्फिडेंस दे जाते हैं और फी बच्चे वे तेन में से आपको five questions सेलेक्ट करने होते हैं कि किस में आप शोर हैं और अभी जैसे आप बोल रहते हैं कि जैसे formula based तो अभी तो फिजिकल में ऐसा है जो major of questions आ रहे हैं वो formula based दिए तो बच्चे को अगर formulas भी पता है तो भी बच्चा उसको easily attempt कर सकता है तो आप यही कहना चाहरे है chemistry में inorganic, organic और फिर फिजिकल में कहीं फस सकता है वो concept लगाने में नहीं सब बस वो formula based question आ रहे है तो ऐसा फसने वाला question अभी NTA दे नहीं रहा है तो टाइम लग सकता है हो सकता है 10 में से 2 question ऐसे हो जो पसाने वाले हो पर NTA ने हमें बच्चों को इतने choice दिया हुआ है कि दस में से आप पांस देख लो क्योंकि सर यहां पर में में और एडवांस पर दोनों में एक art of selection बच्चे को आना चाहिए अच्छा जैसे एक general वो रहता है कि IOC का question तो ऐसा आएगा कि बेटा हो रहा है तुझ से हो रहा ह अर ठीमिटने बीचा क्या अचैन आन अचैन ना हो जाता है टो बच्चे के लिए प wrath ग्र्चे और फिजिक्स को करम कंप्रेस कर से कुछ चप्रस इस्पेसिफाइट जो जादा स्कुरिंग हो अभी हाँ एक्जेक्टली अभी कुछ दिन पहले मैंने वेबिनार भी लिया आता है इस पर आप भी में साथ थे जिसमें क्लीर यह बताया था कि देखो 12 वाला पॉर्शन हमेशा से जादा आता है उस 12 वाले पॉर्शन में भी एलक्ट्र स्टेटिक से लेकर अल्डिनिंग करन तक एक अरांड पूरे पेपर का 30 चंक वहां से बनता है और मेकैनिक्स काइनेमेटिक से लेकर रोटेशन तक 20 परसेंट हो बनता है तो यह दो यूनिट 50 परसेंट कवर कर लेत दोटेशन बाकी चीजों को भी छोड़ना नहीं है उसका भी एटलिस्ट आप एक पढ़के जाएं फॉर्मले सारे आपको याद कॉस्ट्ट्र आप पेटा देखो फिजिक्स में कॉस्ट्ट्र बहुत ज्यादा तफ नहीं आता है मेंस में ऑल्मोस सिंगल फॉर्मल बिस कॉ सब्सक्राइब करना अब बात करते हैं अपने एक्सपरटीज सेग्मेंट के बारे में जो की एलन का सब्सक्राइब कर लिया है और उन में से बहुत सब्सक्राइब अब मुझे रिवाइज करना लेकिन बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होंगे जिसमें इसमें मान लो चाहिए मैं समय कि में कि मैं जाए प्रशन तो अच्छा आता है एलक्ट्र डाइनिस्ट्री आता है यह आप्टिक्स निया यह जाता है यह फ्लुडनी आ रहा है मुझे मैं सब्सक्राइब कर चुके उनके लिए तो आई तिंग उनने तो फुल टाइम मॉक्ट अब बात करते हैं उन बच्छों के जिन इस ताइम ज्यादा है एक्शली जो जिन पुरे स्लेवर्स को लेकर कॉंपिडेंट एं तो अ यह वो अपनी प्रिपराशन को शार्प करने के लिए उनको हो सब्सक्राइब पहले एक दो वीक बाते टेस्ट दे लें उसके बाद उन सब्सक्राश के अट रयाओं ut अटस् chemicals आणprofit मन्स को अट भाएं मन्स के लिजए वहाँ है झाला है अटस्क भाएं ऐसका फोकुस्क टो करना है अगिज अटस्ट अटकेस्ट यह को थे खेट अटके को गपो सब्सक्राश के अट बशन है तो बच्चो उन जो पार आपका वी को आपको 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 दोनों को बैलेंस करना आपको वे भी और साथ को पूल टेस्ट पी आपको देने वाच्छा अच्छे सर क्या मैसमें ऐसा हो सकता है कि कोई ऐसा पूपिक हो आप यह कहादे कि चल बैटा थीक है इस तो मुझे प्रवेविल्टी पर्मूटेशन को बिल्कुल नहीं आता था बिल्कुल भी नहीं और मैं पूरा छोड़ कर गया था मेरे टीजर नहीं का थै क्यूंकि उस ताइम पर क्या है मैंनों तो नाइंट नंडर मार्क्स के तीन पर आते थे पुरा सब्जेक्ट्वी एक्ज पर लगता है कि बच्चे का अभी तक बहुत वीक था अभी तक बहुत वीक था अब स्टॉं करने जाएगा तो टाइम बहुत वेश्ट होगा रादर देन कि जो इसका थोड़ा बहुत आता है उसको इंप्रूब कर ले उससे चाहिए तो छोड़ी दे बिल्कुल क्योंकि एडवांस में ऐसा कॉस्चन दॉएगा निया कि हलका भुलका करके सौद जाए तो सर ने बहुत अच्छी बात करी यहां पर कि एडवांस की अगर वच्चा आपके 20-22 चेप्टर से स्ट्रोंग है अच्छी मतलब एडवांस लाइक बिल्कुल कंप्लीट है और गर साथ चेप्टर से भी है ठीक है जहां तो बेसिक से तो बेसिक से उपर आपके तो मेरा सर मेरा पॉइंट तो यह रहेगा कि जो चेप्टर सापके कि उन पर अभी मेरे काल से बहुत एक्स्ट्रा हाडवर्ड करने की ज़रूत यह पो टीक उसे एक बेसिक से अपर पाट पढ़ो गच्छो ताकि अगर इजी आता है तो हम कर पाएं अगर जो हम कर पाएं पर जो हम को आते हैं उनसे जो क्रेशन आएंगे हुआ हमारी सब्सक्राइब करें कि अगर मालीजी जैसे सण ने बताया कि अगर पीएंची कमजोर है या complex number कमजोर है तो उसको आप medium level तक कर लो लेकिन advance के level तक जाओगे तो बहुत time देना पड़ेगा उतना time आपके पास नहीं है केमेस्टी में ऐसे कोई chapters है और या ऐसा कोई segment है कि अगर वो बच्चे का by chance week रह गया है तो उसको वो कहां तक करे या बिल्कुल छोड़ दे या क्या करें उसके वाले में सब्सक्राइब करें कि जो एडवांस में थोड़ा सा accuracy वाला पोर्शन थोड़ा सा ज्यादा हमें देखना होता है अगर बच्चा में में जाता है तो ठीक है efficiency भी रिक्वाइड है और accuracy भी एडवांस में लाएक्यूरेसी कबहा होता है कि आप कितने कृशनज सही कर रहे हो कितने नेकिट्यूम नीमाईज कर रहे हो अगर चाहर पोर्शन को अच्छे से करें गा बाग की दूरे पोर्शन को थोड़ा-थोड़ा कर ले तो भी बच्चे का काम चल जाता है अब अगर हम IOC में बात के तो सर, IOC और OC में जो जो जनेरेट हो रहे हैं, यह मैं सिंपली पले IOC की बात कर दो तो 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 दोनों में बिल्कुल वेटेज अगता है, मेंस में भी वेटेज हैं और एडवांस में भी है और अभी पिछले कुछ 2016-15 में जो एडवांस का पेपर अब जो पी ब्लोग मेंस से हटा दियाता सर, उसमें क्यूशन से सिक्वेंशल वाले आते हैं, कि A से B बन रहा है, B किसी से नहीं कहते हैं, तो यह कुशन अगर बच्चा सॉल करता है तो यह थोड़ा सा टाइम कंजूमिंग है, अब यह कुशन तभी हो सब बच्चे ने कि बच्चे पूशते हैं कि सर हमारा पीसी तो ठीक है, आयोसी में सर बहुत सरा पोर्शन है तो में केसे सोल करो, कि मैं याद तो कर रहा हूं पर क्यूशन हो निरा है, यह मैजर ऑफ इस्टुएंट्स यह कुशन रेस कर रहे हैं, तो अब जब तक आप अपना कुछ अपना क्यूशन की पैक्टिस ज्यादा करनी चाहिए, मेरे इसाब से, जितना बच्चा क्यूशन की पैक्टिस कर रहा होगा तो वह पोर्शन उसका कवर हो रहा होगा, तो सर जो आपने पोइंटरीस कहाता तो उसका भी मैं पहले बता दूँ पॉइंट कि फिजिकल केमिस्टी में केमिकल एकलिवम, आइनिक एकलिवम, इलेक्ट्रो केमिस्ट्री, थर्मो डैनिमिक्स यह तो पोर्शन होई गये हैं, जो मेजर इंपोर्टेंट वाले हैं, सर्फेस केमिस्टी बहुत हलका चेप्टर है, पर क्यूशन वहां से बन जाते हैं, और उसके बाद अगर हम आयोसी केमिकल बोनिंग हो गया, कोडिनेशन हो गया, पी ब्लोक हो गया, और सॉल्ट अनालिसिस, यह चार मेजर पोर्शन है, जहां से क्यूशन बनने के चांसे बहुत ज्यादा हैं, जो प्रीवियस यहां पर बताया जा रहा है, प्रीवियस हिस्ट्री के वैसिस में बात करें, औ प्रीवियस ही है, और यहां पर जो भी डियक्शन, जो नेम रियक्शन होती है, वहीं से सर्फ मेजरी क्यूशन यहां पर बनते हैं, तो सर्केमिस्ट्री में इसा नहीं कि आप एक पर्टिकुलर यूनिट कर जाएंगे, तो आपका काम चल जाता है, पर पूरा केमिस्ट्री इस पेपर को बहुत तफ कहते हैं, अगर फिजिक्स का पर तफ हाया, मैं कहा रहा हूँ इस बार फिजिक्स तफ तफ होते हैं, और यह अचानल की आपनी पॉंट रेज कर दिया, और मुझी याद आगया, यह बहुत जरूरी एस नहीं कि हो चाहे मैस का पर हो, केमिस्ट्री पर फिजिक्स का अगर यह एक्जामनल कहा गया कि आपको जो प्र सेटर है, उसे बतायागे आपको पांच कॉर्शन रखने हैं, पांच स्टफ रखने हैं, ऐसा रखने हैं, जो बहुत ही नॉर्मल बच्चे से बिलकुल सौनला हो, मीडियो बच्चे से सौनला हो, जिसने ब आपको घवराना नहीं है, छोड़ो उसको आगे हो सकता है, दस कॉर्शन लाइन से इजी रखने हो, सर्ब मैं बच्चों की तरफ से एक क्यूशन पूछना जाओंगा कि माल लिजी मैं एक एवरेज स्ट्वेंट हो, अब उसमें उन पांच कॉशन टफ डाल दियें, तो सर् एग्जेक्ली वही करना होता है, आपने जैसे पेपर खोला, एक पेज पे एक या दो ही कॉशन लिखे होते हैं, अब आपने देगा, पहला कॉशन एक मिनिट पड़ा, आपको लगता है कि नहीं, ये तो बड़ा मुश्किल जारा, मैं समझ ही नहीं आया कि पूछा क्या, छ सॉल करना स्टार्ट किया, टैन मिनिट हो गया, सॉल नहीं हुआ, आपने छोड़ा, ये कोई option लगा दिया, ये कोई option टिक कर दिया, अब आप सोचो दूसरे पहे, क्योंकि पेपर सेटर ने दिमाग से खेला था आपके, चार्ट अफरत ने चार लाइन से रख रखे हैं, द एक मिनिट पढ़ते उसको आराम से, देखते कि नहीं सॉल हो रहा है, अगले बढ़ता हूँ, एक मिनिट आप इन्वेस्ट करते कि आपको 29 मिनिट बचा रहा है, ये पॉइंट आपका बहुत सही है, तो the selection and rejection of question, decide the selection of student, वहीं decide करता है, तो students मैस में सरन ने बताया कि कौन से चैप्टर पर आप फोकस कर सकते हैं ज्यादा, chemistry के आवरिम बता दिया, physics कम मैं आपको बता दूँ कि physics में, देखिए, major chunk, mechanics वाला portion और एलेक्टर डाइनिस वाला होता है, advance में आपको बिलकुल भी modern physics को ignore नहीं कर देना, modern physics simple है, आप chemistry में पढ़ते हैं, physics में पढ़ते हैं, हमारे पास तो है हमारा portion simple है, और question अच्छे खासे आते हैं, एक unit ऐसा है, flood, तो अगर आपको flood नहीं आता है, तो आप abuse पे time waste मत करना, बिलकुल बेवफा subject है, बिलकुल बेवफा topic है, आपने बहुत time भी waste कर दिया, question ऐसा आजाएगा, हवा भी न लगेगी, तो हर subject में होते है, so students, जिनकी preparation, जिन topics के आपकी अच्छी है, उन्हें आप और strong करें, और कुछ जैसे मैंने physics में बता है, फ्लूड है, वो आपको नहीं, दो साल तक आप अच्छे से नहीं कर पाए थे, तो अब आप उस पर time बिलकुल waste मत करें, मैं तो ये suggest करूंगा, अब आपको मीडिय करें, कीतर क्षिको का been बता करें, सों करें डिलकुल, जो तक आपको तो चय जो आपको करें, फ्लूब करें अच्छे से एपन एच्छे से अजफे तो यह जिन,गर फ्लूटी फैफवग पर दिलक्क मैं करें आपको छो पड़ीनवाय हometric तो बच्चों 20 प्रस 3-4 मिला लोगे आपके 24-25 कुशन तयार हो रहें बच्चों बिना extra effort मतलब जो आपको आते हैं वही कर रहे हैं और इस पर इस पर रहे हैं बहुत अच्छी है कि अरे मैं सर आप से यही का ना और सुर्य असर से उस ताइम बात हो ती अभी तो हम यही कहते है आपको मनपसंद आइटी मिल जाएगी और अच्छी खासी ब्रांश मिल जाएगी अब आप लोग के साथ यह बताया कि आपको क्या करना चाहिए अब आप लोग के लिए एक बहुत बड़ी खुशकबरी भी है जो कि कुछ स्ट्रेंस कन्फूज होंगे कि सर मेंस तो क्लि सब्सक्रा है कि इस सब्सक्रा तरकों कर रेंग नां दो कि सब्सक्राम को आई की अपको इसро smashed चाहिए कि कॉर्स कार तो और सपांट था प्रांड करना है क Travis before जो पातातो बश्कार तौह Sedan में बड़को बुल आपको आपको ऊहाँ करना की और सवाबारा फूर तो में तो मे दीज़ समय है कि अब यहां पर दिमाग खोलने वाले कुछेंश नहीं मोड़ार पेड़कर चाहिस नहीं करने वाले वाले तो इतने सो कुछ फिचर यह एडवांस नहीं है तो अगर आप लोग स्योर हैं एडवांस के तियारी करने के लिए तो प्लीज 22 फेबरी से जो हमारा कॉर्स स्टार्ट होरा उसको जॉइन करें और अपनी रेंग को अपनी प्रेशन को और बॉस्ट करें अधिस इस अल फ्रॉम आर साइड एंड थैंक यू वेरी मुच अल दे बेस्ट थैंक